hello friends, hello everyone, आज फिर से हम लोग एक नया वीडियो और फिर से एक लाइफ की गूढ़ चीज़, लाइफ की बेसिक चीज़ की चर्चा करेंगे। और आज का जो विषय होगा उस पर चर्चा करें, उससे बता दें कि जो भी व्यूवर्स वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है आप लोग कमेंट पे बताइए कि आप लोगों को वीडियो को कैसा लगा, जिससे आप लोगों को जितने भी वीडियोस के, एजुकेशन के, motivational के या साइंस की जो भी रिलेटेड चीज़ें हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहें। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक चीज़ लाइफ में देखी जाती है कि हमारी लाइफ जैसे जैसे आगे बढ़ती जाती है, जैसे आगे बढ़ती जाती है, मेनली थर्टी या कह लीजिए फोर्टी के बाद बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, चाहे आप जिस पोस्ट पे होंगे, आप एक बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियाँ आना शुरू हो जाती हैं और एक प्रेशर जो बहुत ज़्यादा हावी होता है। और ऐसे केस में आदमी का जो एक साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट है वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है। बहुत सारी एक अजीब सी थिंकिंग, आपके ज़रा सा कोई काम, चाहे वो खाने का हो, चाहे सोने का हो, या कोई भी चीज़ है, लाइफ की कोई अचीवमेंट की चीज़ हो, ज़रा सी कोई डिस्टर्ब होती है, भले ही उसकी वैल्यू ना हो, लेकिन आप देखेंगे उसका एक लाइफ पे आपके बहुत ही ज़्यादा असर होगा, बहुत ज़्यादा इफेक्टेड होगा, जिसको हम बोलते हैं साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट। वो चीज़ें एक लाइफ में बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालना शुरू हो जाती हैं। तो आज का जो वीडियो है वो इसी विषय का है कि अगर आपका एक साइको, जिसको हिंदी मन का विज्ञान कहते हैं, अगर वो चीज़ें ख़राब हो रही हों तो उसको कैसे इम्प्रूव करें। देखिए, जब आप देखेंगे फोर्टीज़ के ऊपर या अगर छोटी एज में भी पढ़ाई वगैरह के स्टूडेंट्स वगैरह, या आप किसी विशेष टारगेट को अगर अचीव करना चाह रहे हों, तो अगर वहाँ पे आप फेल हो रहे हैं, चीज़ें आपके मन की नहीं, तो आपकी जो मन की स्थिति है वो बहुत ही ज़्यादा विशेष हो जाती है। एक अजीब सी सोच लोगों के प्रति, एक अजीब सा डर, या यहाँ तक कि आपके बॉडी के फंक्शन भी अफेक्टेड होने लग जाते हैं। जरा सी कोई आपको फेलियर मिल गई, लगेगा सब कुछ ख़त्म हो गया, कुछ भी नहीं है लाइफ में। तो ये बहुत सारी चीज़ें हावी होती है। तो जब भी ऐसी चीज़ें हों, एक चीज़ आप देखिए, अपने सबसे पहले तो आप अपनी जो एक साइको की साइंस है, जो मन है, जो आपके मेंटल मानसिक तौर पे जो भी आपके अंदर एक जबर डिलिबरेट थिंकिंग आ रही है, ज़बरदस्ती की सोचें आ रही, वो सोचें एक्चुअल में ये निगेटिव थिंकिंग होती हैं। जो भी आपका एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट होता है वो आपकी निगेटिव थिंकिंग होती है जो आपको सबसे ज़्यादा परेशान करती हैं। अजीब सा लगेगा, जैसे कोई लगेगा जैसे कोई भूत हो, कोई मारना चाहता हो, कोई कुछ है, या लगेगा कोई रोग हमें हो रहा हो, जबकि रियल में शायद कुछ भी ऐसा नहीं होगा। तो वहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ होती है, एक तो कूल माइंड हो जाना, चीज़ों को थोड़ा कंट्रोल करिए अपने सोचने पे, और अगर उसके बावजूद भी ज़्यादा चीज़ें हावी हो रही तो आप पास्ट पे जाके अपने ध्यान से देखिए कि जो चीज़ें आपके सामने कभी घटित हुई हों, क्या वो चीज़ें रियल में थीं, आप देखेंगे कि शायद दस बार अगर चाहे आप डिस्टर्ब हुए होंगे तो दस में शायद आठ से नौ बार उनका कोई मतलब नहीं होता, केवल एक आपका डिस्टर्बेंस होता है, एक साइकोलॉजिकल थिंकिंग जो है डिस्टर्ब होती है। आप नॉर्मल तौर पे होते देखिए, अगर आप बहुत ही खुश हैं तो आप देखेंगे बहुत अच्छी अच्छी सोचें आएंगी, आप शायद जिससे नफ़रत करते हो वो भी आपको अच्छा लगेगा। लेकिन अगर आप थोड़ा सा डिस्टर्ब होंगे, परेशान होंगे, किसी चीज़ से टार्चर होंगे, तो अच्छी चीज़ें भी आपको ख़राब लगना शुरू हो जाएंगी। तो इसी को साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट बोलते हैं। तो जब भी साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट हो, ब्रेन को थोड़ा कूल करके और साथ में जो अपनी थिंकिंग है वो कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा ना आए, क्योंकि जनरल तौर पे जब भी टाइम ये चीज़ें कब होती हैं कि आप कहीं फेलियर हो रहे हैं, कहीं आपका टाइम ख़राब है, चीज़ें आपके मन मुआफिक नहीं हो रही हैं, प्रेशर आप पे ज़्यादा हावी हो रहा है, या जो भी बैलेंस है, जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो पूरी तरीके से अगर नहीं हो पा रही, तभी ऐसे इफेक्ट आते हैं। तो हमेशा ही एक और इसकी चीज़ होती है सोल्यूशन, वो होती है पॉजिटिव थिंकिंग, अच्छा सोचना। जितने भी आपके गलत ख्याल, गलत चीज़ें आपके मन में आ रही हैं, उनके प्रति आप अच्छा सोचिए, अच्छे विचार आप लाइए, तो आप अपने आप देखेंगे चीज़ें जो है ये आपका साइकोलॉजिकल इफेक्ट आप पे हावी नहीं होगा। एक सोने की चीज़ देखिए, खाने की चीज़ देखिए, जो भी आपकी जनरल फंक्शन है वो देखिए, ज़रा से डिस्टर्ब हो गए एकदम से परेशानी बढ़ जाती है। उसको एक जनरल वे में अवॉइड कर देना, चीज़ों को, उन चीज़ को अवॉइड कर देना। आप कोई वर्क कर रहे हैं, वहाँ फेल हो रहे हैं, तो उसमें एकदम से परेशान हो जाना, अजीब सी थिंकिंग करना, अजीब से सोचे आना, तो वो चीज़ें आपको ज़्यादा डिस्टर्ब करेंगी। और यही टाइम बोला जाता है जहाँ एक मेंटल स्ट्रेंथ आती है, मानसिक दृढ़ता, जो जनरल तौर पे कहा गया है कि समस्याएं सबके ऊपर आती हैं, कुछ लोग उससे बन जाते हैं, कुछ लोग उससे बिखर जाते हैं। तो यही वो चांस होते हैं कि आप कितना मेंटली स्ट्रांग हैं, आप अपनी चीज़ों को, जो भी आपके अंदर एक निगेटिव थिंकिंग आ रही है उसको पॉजिटिव तरीके से सोचना, अपने जो मेंटल थिंकिंग है उस पर कंट्रोल रखना, कहने का होता है कुल मिलाकर के मेंटल बैलेंस रखना। जैसे मान लीजिए आप daily seven to eight hours होते हैं, किसी ने ऐसी समस्या आई, आप टेंशन आई जो है किसी परेशानी में, उस दिन आपने चार ही पाँच घंटे सोए, तो उसमें बहुत परेशानी की बात नहीं है, कोई बहुत बड़ी चीज़ लॉस हो गई है, आप उसके बदले दो घंटे, दो या तीन चार घंटे सो सकते हैं, रात में ज़्यादा सो सकते हैं, चीज़ें अपने आप बैलेंस हो जाएंगी। एक जैसे पैसे की बात है, मान लीजिए किसी काम में ज़्यादा खर्चा हो गया, आपका बैलेंस बिगड़ गया, तो आगे चीज़ों को सॉर्ट कर दीजिए और चीज़ें मेंटेन हो जाएंगी। तो ये एक जनरल चीज़ें हैं जो आपके साइको को बहुत ही ज़्यादा बैलेंस करेंगी। और जो एक हमारे एक्सपीरियंस की चीज़ है कि एक साइको जो होता है एक एज के बाद या आपके अर्ली एज में ही अगर चीज़ें प्रेशराइज ज़्यादा हैं, आपके ऊपर प्रेशर किसी चीज़ का ज़्यादा है, कोई विशेष टारगेट आप अचीव करने जाते हैं, तो ये चीज़ें आप पे बहुत हावी होने की कोशिश करती हैं।
और सबसे बड़ी चीज़ है मैक्सिमम वन टू टू परसेंट ही बहुत ज़्यादा एक चीज़ें रियलिटी से बेस्ड होंगी, अदरवाइज सिर्फ और केवल सिर्फ ये निगेटिव थिंकिंग होती हैं जो आपको गलत रास्ते पे, आपको फेलियर की तरफ ले जाएंगी। तो इन चीज़ों को, जो भी चीज़ें अभी हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है, अगर उनकी मानसिकता पे कंट्रोल किया जाए तो अपने आप उस फ्रस्ट्रेशन से, उस परेशानी से आप निकल आएंगे, समस्याओं से निजात पा लेंगे। अगर आप सही अपने मार्ग पे, सही रास्ते पे चल रहे हैं तो जो भी आपकी परेशानी है, जिस भी तरीके की परेशानी है, धीरे-धीरे वो आपकी सॉल्व होती चली जाएगी और साइकोलॉजिकल इफेक्ट जो है वो धीरे-धीरे कम होता चला जाएगा। Thank you.